Hey guys welcome back to my channel. तो अभी अभी मैंने मीशो पे कुछ ही दिन पहले ये वाला प्रोडक्ट ढूंढा था और पर्सनली मेरे को काफ़ी अच्छा लगा, तो मेरे को लगा आपके लिए रिव्यू ज़रूर से लेके आना चाहिए। बाय द वे सबसे पहले इसकी प्राइसिंग बता देता हूँ। वैसे इसकी प्राइसिंग होने वाली है टू फोर्टी थ्री रुपीज़ पर कुछ यूपीआई वगैरह से पेमेंट करोगे तो ये प्रोडक्ट आपको टू हंड्रेड फिफ्टीन रुपीज़ में मिल सकता है। तो ऑलमोस्ट टू हंड्रेड के प्राइस सेगमेंट के अंदर आपको Earbuds मिल जाएंगे। उसी के साथ ये एज अ Powerbank भी आप यूज़ कर सकते हो। तो काफ़ी अच्छे फीचर्स लगे मेरे को इन Earbuds के, तो डेफिनेट सी बात है मैंने इनको परचेज कर लिया क्योंकि काफ़ी चीप भी है, जस्ट टू हंड्रेड रुपीज़ के है। सो मेरे पास ये फाइनली आ चुके हैं। तो अब मैं आपको डायरेक्टली प्रोडक्ट ही बता देता हूँ एक बार। सो ये वाला प्रोडक्ट मेरे को रिसीव हुआ। इसका जो बॉक्स वगैरह था वो काफ़ी गंदी क्वालिटी का था, दिखाने जैसा भी नहीं था क्योंकि वो पूरा पिचक चुका था। तो मैंने सोचा डायरेक्टली आपको प्रोडक्ट ही बता देता हूँ। तो यहाँ पे ये प्रोडक्ट आप देख सकते हो, लुकिंग वाइज काफ़ी ठीक ठाक दिख रहा है क्योंकि यहाँ पे पूरी प्लास्टिक बिल्ड देखने को मिल जाती है। और हाँ, ऐसा लग रहा है कि चीप मटेरियल यूज़ किया है। बाकी अपन एक बार चेक कर लेते हैं Earbuds को। ओके, सो केस को ओपन करते ही आप देख सकते हो कुछ यहाँ पे एलईडी लाइट्स वगैरह चलती है और यहाँ पे बैटरी परसेंटेजेस शो होता है। उसी के साथ यहाँ पे Earbuds के ऊपर भी कुछ लाइट्स ब्लिंक होती है। तो लुकिंग वाइज काफ़ी सही दिख रहा है। बाकी यहाँ पे बैटरी परसेंटेज भी शो हो जाएगा। बाकी यहाँ पे इसको आप एज अ Powerbank भी यूज़ कर सकते हो और Earbuds के अंदर ही Powerbank मिल रहा है, ये काफ़ी अच्छी बात है। बाकी अपन टेस्ट तो ज़रूर से करेंगे, ऐसे ही थोड़ी ना मान लेंगे। तो फिर यहाँ पे मैं एक बार केबल कनेक्ट करके आपको फ़ोन चार्ज करके बताता हूँ। ओके, सो यहाँ पे मैंने चार्जिंग केबल कनेक्ट कर दी है और अब मैं फ़ोन को चार्ज करके देखता हूँ कि ये as a Powerbank use कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं। तो आप देख रहे हो कि फ़ोन चार्ज होना स्टार्ट हो चुका है और इसकी मदद से आप फ़ोन को चार्ज कर सकते हो। तो एज अ Powerbank आप इसको ज़रूर से यूज़ कर सकते हो। और अगर बात करूँ इसके बैटरी बैटरी बैकअप कह सकते हैं या फिर पावर की, तो मैंने आईफोन को चार्ज करने की कोशिश की और 30 से 70% तक चला गया। तो हाँ, ठीक ठाक यहाँ पे बैटरी बैकअप आपको देखने को मिल जाता है और एज अ Powerbank आप Earbuds को यूज़ कर सकते हो। ये काफ़ी अच्छी बात है इसके प्राइस सेगमेंट को देखते हुए, क्योंकि जस्ट 200 का आपको ईयरबड मिल रहा है और उसके अंदर Powerbank मिल रहा है जो कि ठीक ठाक वर्क कर लेता है। लाइक एक बार के लिए फ़ोन को स्विच ऑफ होने से ज़रूर बचा लेगा। तो मेरे को इतना कुछ बुरा नहीं लगा और as a Powerbank use कर सकते हो, वो काफ़ी अच्छी बात है। बाकी यहाँ पे एलईडी लाइट्स वगैरह भी चलती है जो कि बहुत अच्छी दिखती है। बाकी एक बार इसे मैं ब्लूटूथ से भी कनेक्ट कर लेता हूँ ताकि अपन एक बार देख सके कि मेन जो पर्पस है इसका Earbuds का वो पूरा हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। ओके, सो चेक कर लेता है कनेक्ट होता है या नहीं होता है। तो Earbuds मैंने निकाल लिया है।
ओके सो इन Earbuds का नाम है एम टेन और मैंने इनको कनेक्ट कर दिया है। एक सेकेंड, एम टेन ये रहा। सो मैंने इनको कनेक्ट कर दिया है और फ़ोन से तो मैंने कनेक्ट कर दिया है, बाकी अपन एक दो सॉन्ग सुन के देख लेते हैं। ओके सो अभी मैं यहाँ पे एक सॉन्ग प्ले करके बताऊंगा और ये Earbuds मैं अपने माइक्रोफोन के काफ़ी पास रख दूंगा ताकि आपको साउंड क्वालिटी का आइडिया लग जाए। ओके सो होपफुली आपको इसके जो ऑडियो आउटपुट है उसका आइडिया लग चुका होगा। बाकी एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर देता हूँ कि इससे मैंने काफ़ी सॉन्ग्स वगैरह सुन के देखे हैं और हाँ कह सकते हैं जो नॉर्मल Earbuds के अंदर क्वालिटी होती है जो कि आठ सौ हज़ार वाले होते हैं उनके जैसी क्वालिटी आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। कुछ बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं है तो बिल्कुल बेकार भी नहीं है, जस्ट कह सकते हैं कि काम चलाने लायक साउंड क्वालिटी देखने को मिल जाती है और वो काफ़ी सही है क्योंकि मतलब टू हंड्रेड के प्राइस सेगमेंट के अंदर आपको आठ सौ हज़ार वाले Earbuds जैसी साउंड क्वालिटी मिल रही है, उसी के साथ Powerbank की तरह भी यूज़ कर सकते हो, प्लस एलईडी लाइट्स वगैरह का भी कॉन्सेप्ट काफ़ी अच्छा है। तो ओवरऑल यहाँ पे प्रोडक्ट तो वर्थ इट है, कुछ भी बोलो। बाकी इन इस प्रोडक्ट का मैं गिव अवे भी कर रहा हूँ, एक पीस का नहीं टोटल फाइव पीसेस का मैं गिव अवे कर रहा हूँ और उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, जस्ट मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, इस वीडियो को लाइक करना है और बस मेरे को सपोर्ट करते रहो और आप एलिजिबल हो जाओगे इन Earbuds के गिव अवे को जीतने के लिए। सेवन डेज बाद रिजल्ट अनाउंस हो जाएगा, तो कमेंट जरूर से ड्रॉप कर लेना ताकि मैं कमेंट्स में से विनर चूज कर पाऊँ। बाकी अगर बात करें इन Earbuds के कुछ और फीचर्स की तो इसके अंदर कुछ सेंसर्स भी देखने को मिल जाता है। वैसे तो मैं एक बार आपको बता देता हूँ कि सेंसर्स को किस टाइप से आप यूज़ कर सकते हो। इसे वापस कनेक्ट करना पड़ेगा I think. Okay so यहाँ पे इन सेंसर्स की मदद से आप वीडियो को प्ले या फिर पॉज कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि इन Earbuds के ऊपर टैप करके आप वीडियोस को प्ले या फिर पॉज कर सकते हो। बाकी दो बार टैप करके नेक्स्ट वीडियोस वगैरह भी प्ले कर सकते हो। तो ये सारे फीचर्स भी आपको देखने को मिल जाएंगे। बाकी अगर बात करें गेमिंग की तो गेमिंग के लिए ये उतने सूटेबल नहीं होंगे क्योंकि इनके अंदर काफ़ी लेटेंसी देखने को मिल जाती है, तो गेमिंग के लिए मैं इनको रिकमेंड नहीं कर सकता। बाकी हाँ कह सकते हैं कि नॉर्मल अगर आपको मूवीज़ वगैरह देखनी हो, सॉन्ग्स वगैरह सुनने हो और नॉर्मल यूजेज के हिसाब से काफ़ी अच्छा है क्योंकि एज अ Powerbank इसको यूज़ कर सकते हो, प्लस लाइट्स वगैरह काफ़ी अच्छी लगती है, प्लस हाँ नॉर्मल आपको सॉन्ग्स वगैरह सुनने हो तो उसके लिए परफेक्ट है। और सबसे बड़ा यूएसपी है इसका प्राइस जो कि है सिर्फ और सिर्फ टू हंड्रेड रुपीज़। सो आप इसको डेफिनेटली परचेज कर सकते हो। Buying link प्रोवाइड कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में, डिस्क्रिप्शन ज़रूर से चेक कर लेना। बाकी उम्मीद है आज का वीडियो अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर से करना। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।